Hello friends, welcome to Bhavna's kitchen. Bhavna's kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत है। चलिए तो हम हमारा आज का वीडियो बनाना शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि मेरे नए वीडियोस के नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। फ्रेंड्स, आज मैं बना रही हूँ Pina colada square. चलिए तो हम जल्दी से देख लेते हैं कि हमको इसको बनाने के लिए किन किन चीज़ों की ज़रूरत है। Pina colada square बनाने के लिए यहाँ पर मैंने लिया है पनीर, grated paneer है ये 200 ग्राम, mawa मैंने 250 ग्राम लिया है, desiccated coconut 50 gram, milk powder 2 tablespoon, ghee 2 teaspoon, powder sugar 200 gram, dry fruits आप अपनी इच्छा अनुसार ले सकते हैं decoration के लिए, गार्निशिंग के लिए। और यहाँ पे मैं ले रही हूँ pineapple इमल्शन। आप इधर फूड कलर का यूज़ भी कर सकते हैं और एसेंस का। अभी मैं गैस पे पैन गरम चढ़ाऊँगी और उसमें मैं अपना ये घी ऐड करूँगी और इसमें हम अपने मावे को भून भूनेंगे। मैं इसमें खोआ ऐड कर लूँगी। मेरा ये खो जो खोआ है ये फ्रिज में से मैंने निकाल करके अभी जस्ट रखा है। आप हो सके तो रूम टेम्परेचर पे ही अपने मावे को रखिएगा और उसके बाद में उसको भूनना। अभी हम अच्छे से मावे को घी में सेक लेंगे ताकि हमारी जो ये Pina colada square है ये थोड़ा टाइम तक चल जाए, दो से तीन दिन तक चल जाए। mawa भूनने से इसकी शेल्फ लाइफ बढ़ जाती है। अब मैं इसके अंदर ऐड करूँगी अपना कद्दूकस किया हुआ पनीर और इसको वापस से हम अच्छे से मावे में मिक्स कर लेंगे। mawa और पनीर बराबर हिलाते हुए मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, आप देख सकते हैं पनीर मावे में अच्छे से मिक्स हो गया है। गैस का फ्लेम हमने लो ही रखना है, लो मीडियम। जब ये इस तरीके से सिक जाए तब फिर इसके अंदर हम desiccated coconut डालेंगे और इसको इसमें फिर से मिक्स कर लेंगे। अभी मैं इसमें डालूँगी milk powder, और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सारी चीज़ें आपस में मिल जाएंगी। फिर हम इसमें ऐड करेंगे powder sugar. मेरी फ्रेंड्स powder sugar में थोड़ा सी लम्ब्स आ गए हैं, इसको मैं फोड़ लूँगी अच्छे से। आप इसको इसमें डालने से पहले मिक्सी में एक बार ग्राइंड कर लीजिए अगर आपके भी ये लम्ब्स हैं तो, नहीं तो ज़्यादा कुछ नहीं, इसको थोड़ा सा टाइम लगेगा। गैस फ्लेम मैंने लो मीडियम ही रख रखी है। अभी हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। जो चीनी अपना पानी छोड़ेगी उसको हमने पूरा अच्छे से उड़ा लेना है और इसको गाढ़ा कर लेना है। ये एक बॉल फॉर्म में आ जाए इतना हमने इसको पकाना है, डो बन जाए। अभी आप देखिए इसमें चीनी अच्छे से मैंने मिक्स कर ली है। इसको हमने बराबर चलाना है। अभी चीनी अच्छे से मिक्स हो गई है और चीनी ने अपना पानी छोड़ रखा है, इसको हम उड़ाएंगे। ये देखिए चीनी का पानी उड़ गया है। गैस का फ्लेम अब मैंने बिल्कुल लो कर दिया है ताकि ये चिपके नहीं और ये अब डो फॉर्म में आ जाए। इस वक्त मैं इसमें डाल रही हूँ फूड कलर, इमल्शन है ये। आप yellow colour और pineapple essence का यूज़ भी कर सकते हैं। और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि कलर और फ्लेवर पूरे डो में अच्छे से मिक्स हो जाए। ये प्रोसेस करने में हमको तकरीबन छः से सात मिनट लगेंगे। मैंने थोड़ा सा फूड कलर और ऐड किया है क्योंकि कलर कम था। अभी ये बिल्कुल सही है और हमारा डो भी पहले से गाढ़ा हो गया है। अभी हम इसको बंद कर देंगे गैस को और इसको हम एक ट्रे में जमा लेंगे। मैंने ट्रे के ऊपर पेपर लगा दिया है और इसको ग्रीस कर लिया है बटर पेपर को। अभी हम इसके अंदर अपना Pina colada square का डो डाल लेंगे और इसको रूम टेम्परेचर पे एक घंटे के लिए सेट होने के लिए रखेंगे और उसके बाद में एक घंटा हम फ्रिज में रखेंगे ताकि ये थोड़ी टाइट हो जाए।
अच्छे से इसको सेट कर लेंगे। मैं पूरी ट्रे में इसको नहीं फैलाऊंगी, जितना जितना ये इसकी मोटाई देख करके आप अपने हिसाब से, आपको जितनी इसकी मोटाई रखनी है आप उतना इसको फैला लें। मेरे को तो इतनी ही रखनी थी तो मैंने इतना इतना इसको फैला लिया है। अब इसको अच्छे से शेप दे लेंगे। स्पैचुला के हेल्प से इसको बिल्कुल प्लेन कर लेंगे। फ्रेंड्स, ये बहुत ही टेस्टफुल मिठाई है और इसको बनने में ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है। छः से सात मिनट में ये बन करके रेडी हो जाती है और बहुत ही अच्छी लगती है। गणपति का टाइम चल रहा है, आप इसको गणपति बप्पा के प्रसाद में, भोग में ज़रूर बना करके उनको चढ़ाएं। बहुत ही अच्छी रेसिपी है। अभी हम इसके ऊपर पिस्ते से इसको गार्निश कर देंगे। मैं पिस्ता डाल रही हूँ, आप अपनी पसंद का कोई भी dry fruit डाल सकते हैं और अगर ना डालना चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं। नारियल का बुरादा, कोकोनट, desiccated coconut भी आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। इसको हम थोड़ा सा स्पैचुला से दबा देंगे ताकि ड्राई फ्रूट्स मिठाई में चिपक जाए। अभी मैं इसको रूम टेम्परेचर पे सेट होने के लिए रख दूंगी। उससे पहले इसको मैं कट के निशान लगा दूंगी ताकि ये ठंडी होने पे इजीली कट लगे हुए होंगे तो निकल जाएगी, सेट हो जाएगी। बाद में फिर थोड़ा सा परेशानी आती है। वैसे ये मिठाई सॉफ्ट ही होती है, ज़्यादा टाइट नहीं होएगी। अच्छे से सेट कर, थोड़ी अभी गर्म है इसलिए ज़्यादा गर्म भी नहीं रखें इसको।
मैंने इसमें कट अच्छे से लगा दिए हैं। अभी मैं इसको एक घंटे के लिए रूम टेम्परेचर पे सेट करूँगी और फिर इसको एक घंटे के लिए फ्रिज में रखूँगी। तकरीबन दो घंटे के बाद में मैं आपको दिखाती हूँ। दो घंटे हो चुके हैं और हमारी Pina colada square भी अच्छे से सेट हो गई है। मैं इसको निकाल करके दिखाती हूँ। बटर पेपर को ही बाहर निकाल लेंगे। ये इजीली निकल जाती है, इसको ज़्यादा परेशानी नहीं आती है निकालने में। नहीं तो हम इसको हल्का सा अगर नहीं निकलती तो गैस पे गरम करके निकाल लें तो जल्दी से निकल जाती है। ये देखिए इसकी मोटाई मैंने इतनी रखी है, आप और रखना चाहें तो रख सकते हैं, वैसे इतनी सफिशिएंट है, बिल्कुल बाज़ार जैसे। अभी हम इसको प्लेटर में रख लेंगे। फ्रेंड्स, आप एक बार ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करके देखिए और अपना एक्सपीरियंस मेरे साथ में शेयर कीजिए कि आपको ये कैसी लगी और बना करके आप मेरे को कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। Okay, bye bye.